हलो फ्रेंड मैं रेखा मेहर गार्डन से आपका श्वागत करती हूं कैसे हैं आप सब लोग आशा करती हूं आप बहुत ही अच्छे होंगे और गार्णिंग में मस्त होंगे और क्या कहूं दोस्तों यह हेज प्लांट है और आज मैं इनको थोड़ा सा सेप भी दे रही थी त दोस्तों बहुत लगोडी टॉप बेरी जाननीमल तॉप यह इंजने लहां रही ती है इसके पार्कों में लगे और यह अलग स्वाइप ख में लियंफनां तो यह अज्वाम इंट में बताती हैं दोस्तों और चलिसलिए ब्हुत ही अच्छा प्लांट है जो तामें आप ख आइकस को अपने गार्डन में हेज की रूप में जरूर एड करें दूसे नंबर पर है बोगन बेलिया दोस्तों बोगन बीलिया भी बहुत ही अच्छा एक हेज प्लांट है हाड़ी प्लांट है डिफ्रेंट डिफ्रेंट लुक में लगाया जाता है तो आप लगा सकते हैं ल यह सुष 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 में लगाया जाता है तो आप अंटलेंथ्य प्लांट को भी लगा सकते हैं और मधुमालती दूस्तों बहुत ही प्यारा लुब देता है वंडुरी वाल पर तो मधुमालती बहुत ही सुनर full और hardy plant है तो मधुमालती को एड कर सकते हैं आप लोग चाननी चाननी भी a boundary ball पार एक हेज की रूप में लगा प्लांट बहुत ही प्यार है लगता आप अपने गार्डन में एड़ कर सकते हैं तो बहुत ही सुन्दर यह प्लांट है सफलेरा दोस्तों सफलेरा भी हेज का प्लांट है आप इसकी हेज बना सकते हो बहुत ही हाड़ी प्लांट होता है यह तो आप सफलेरा को लगाओ डोरंटा दोस्तों यह बहुत ही प्यारा ए एक नया लुक हो जाता है गार्डन में आप अपने गार्डन में क्रेटिविटी दिखाने के लिए हेज का रूप में इन प्लांटों को जरूर इस्तेमाल करें दिखिए यह मेरे ही गार्डन का व्यूज है जो कि मैंने एक छोटी-छोटी से अपने बॉल्स बनाए हुए हैं जाके और इसके बहुत सुन्दा सुन्दा टॉप यारी भी आप लोग बना सकते हैं तो इस तरह से आप इन सारे प्लांटों को अपने गार्डन में एड़ करेंगे तो आपके गार्डन का लुक ही बदल जाएगा तो अगर आपको मेरे च्छोटी सी शेरिंग अच्छी जाएगा ओिझ करेंगे पूदा करेंगे अवर जाओ करेंगे यार्डन आपके बदल भी आपके लुए टुक है बदल धरी आपके लोगने हैं ए जापके बदलाएव